Hello students, welcome to PARAGON CLASSES. जैसा कि सबको पता ही है, CLASS XI में हमारा चैप्टर चल रहा है फ्रिक्शन, जो कि लॉज ऑफ मोशन का पार्ट है, जो कि डायनेमिक्स का पार्ट है। और आज की क्लास में, आज के लेक्चर में हम फ्रिक्शन के दो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपको पढ़ाएँगे। तो चलते हैं पहले टॉपिक की तरफ। आज का हमारा पहला टॉपिक है ये आपके सामने। टॉपिक का नाम है एंगल ऑफ फ्रिक्शन। आपको सामने दिखाई दे रहा है आपका टॉपिक एंगल ऑफ फ्रिक्शन। अब इस एंगल ऑफ फ्रिक्शन को स्टडी करने के लिए हमने एक ये सिचुएशन कंसीडर किया है, जिसमें आपके सामने एक सरफेस पर एक इस तरह का ऑब्जेक्ट प्लेस्ड है और अभी ये रेस्ट में है। और जब तक ये रेस्ट में है तब तक इस ऑब्जेक्ट का जो वेट है, सबको पता है ऑब्जेक्ट का जो वेट है वो एक्ट करता है वर्टिकली डाउनवर्ड। ये वेट अर्थ के ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से होता है। ये वेट वो फोर्स होता है जिस फोर्स से अर्थ इस ऑब्जेक्ट को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रही होती है। लेकिन चूँकि ये सरफेस के ऊपर ये ऑब्जेक्ट प्लेस्ड है तो इसका सारा वेट जो कि mg होता है वो इस सरफेस के ऊपर एक्ट करता है, जिसको हम एक्शन भी बोलते थे Newton's third law of motion के हिसाब से। M इस ऑब्जेक्ट का मास है। तो उसी थर्ड लॉ के हिसाब से यह भी बताया जाता था कि ये सरफेस भी इस ऑब्जेक्ट पर एक रिएक्शन लगाता है और वो रिएक्शन इक्वल एंड ऑपोजिट होता है।
ये आपका रिएक्शन बन गया, जिसे नॉर्मल रिएक्शन भी कहा जाता है। जब तक ये ऑब्जेक्ट पर और कोई फोर्स नहीं लग रही है and the object is resting on this surface, तब तक जितना ऑब्जेक्ट का वेट इस सरफेस पर एक्ट करेगा, यानी कि एक्शन, उतना ही ये सरफेस इस ऑब्जेक्ट पर रिएक्शन लगाएगा। ये हम पिछले चैप्टर फोर्स के Newton's third law of motion में पढ़ चुके हैं। अब हम इस ऑब्जेक्ट पर एक फोर्स अपने आप से लगाते हैं। Let us suppose जो फोर्स हम इस पर लगा रहे हैं वो फोर्स है ये, और फोर्स क्या होती है? फोर्स is a push और पुल। ये फोर्स हमने इसको लगाया इस ऑब्जेक्ट को इस तरफ मूव कराने के लिए लेफ्ट साइड में। इस फोर्स को मैं अप्लाइड फोर्स बोलता हूं, इसलिए ए एफ लिखता हूं। The force applied which is trying to move the object in left direction. जब तक आपने ये फोर्स नहीं लगाया था तब तक आर और एम जी ये दो ही फोर्सेस एक्ट हो रहे थे इस पूरे सिस्टम में, लेकिन जैसे ही आप अप्लाइड फोर्स लगाएंगे एक फोर्स ऑटोमेटिकली आ जाएगा जिसका नाम है फ्रिक्शन, जो कि आपको बताया था सेल्फ एडजस्टिंग फोर्स होता है, और उसकी वैल्यू भी और डायरेक्शन भी सेल्फ एडजस्टिंग होता है, ये आपको बताया गया था पिछले लेक्चर्स में। और वो फोर्स एफ से डिनोट किया जा रहा है। क्यों फ्रिक्शन राइट साइड में लगा है? क्योंकि अप्लाइड फोर्स लेफ्ट साइड में अगर आपने लगा दी, अगर आप अप्लाइड फोर्स राइट साइड में लगाते फ्रिक्शन उसके उल्टी तरफ। रीजन मैंने सब कुछ बता दिया है कि यह फोर्स असली में ऐसे लगता नहीं है, लेकिन माना यह जाता है कि रोकने वाली फोर्स, क्योंकि friction is the force which opposes the motion of the body, वो अपोज करने वाली फोर्स मोशन करवाने वाले फोर्स के ऑपोजिट लगनी ही चाहिए, तो इसलिए फ्रिक्शन ऐसे लग जाता है। तो बड़ी सिंपल कहानी है। जब तक ब्लॉक रखा था, ब्लॉक का वेट एमजी नीचे, सरफेस का रिएक्शन ऊपर, आपने एक फोर्स अप्लाई कर दी इधर, इस ऑब्जेक्ट को मूव कराने के लिए, तो फ्रिक्शन ऑटोमेटिकली लग गया है इधर। अब अगर आप ये जो फ्रिक्शन है, जो कि एक वेक्टर क्वांटिटी है, क्योंकि ये फोर्स है, फोर्स कोई भी हो, फ्रिक्शन की या आपकी हमारी लगाई हुई या ग्रेविटी की या कैसी भी, वो वेक्टर क्वांटिटी होती है। तो ये सारी फोर्सेस, ये एम जी भी वेक्टर है, ये आर भी वेक्टर है। तो मैं फिलहाल सिर्फ आर और एफ के ऊपर एरो लगा रहा हूं, क्योंकि मुझे फिलहाल इन्हीं से डील करना है, इन्हीं से लेना देना है। बाकी सारी फोर्सेस जैसे लग रही हैं ठीक है, ओके। लेकिन अगर हमें एंगल ऑफ फ्रिक्शन को अंडरस्टैंड करना है तो हमें आर और एफ को मेनली कंसीडर करना पड़ रहा है। अब ये एफ फोर्स जो आप देख रहे हो, ये एरो, और आर फोर्स जो आप देख रहे हो, ये दूसरा एरो, अगर आपको इन दोनों का रिजल्टेंट निकालने के लिए कहा जाए, दो फोर्सेस दो वेक्टर, इनका रिजल्टेंट फाइंड आउट करने के लिए कहा जाए, तो आप यूज करोगे वेक्टर्स में पढ़ाया गया parallelogram law of vector addition, जिसके मुताबिक आप इन दोनों फोर्सेस या दोनों वेक्टर्स से बनने वाला एक पैरेललोग्राम कंप्लीट करोगे। ये मैंने क्या कंप्लीट कर दिया है, एक पैरेललोग्राम। और ये पैरेललोग्राम कंप्लीट करने के बाद ये पैरेललोग्राम का जो डायगोनल है, ये, ये पैरेललोग्राम का जो डायगोनल है ये कहलाएगा इस फोर्स ऑफ फ्रिक्शन और नॉर्मल रिएक्शन, ये भी एक फोर्स है, इन दोनों का रिजल्टेंट। तो कहानी फिर से बोल रहा हूं, बड़ी सिंपल है। बॉक्स रखा है किसी सरफेस पर, सरफेस बॉक्स ने वेट लगाया mg, surface ने रिएक्शन लगा दिया नॉर्मल रिएक्शन आर। आपने एक फोर्स लगाई उसको चलाने के लिए, फोर्स ऑफ फ्रिक्शन लग गई उसको रोकने के लिए। आपने फोर्स ऑफ फ्रिक्शन और नॉर्मल रिएक्शन का, जो कि दोनों वेक्टर्स हैं, उनका रिजल्टेंट फाइंड आउट कर दिया using parallelogram law of vector addition. और ये जो आप एंगल देख रहे हो, बहुत सारे एंगल बन रहे हैं, इधर भी बन रहा है, इधर भी बन रहे हैं, लेकिन आपको ये एंगल कंसीडर करना है। ये एंगल किस किस के बीच में बन रहा है? Resultant of F and R. किस किस के बीच में? Resultant of F and R. एक तो एफ और आर का जो रिजल्टेंट है उसके बीच में एंड आर, एफ आर का रिजल्टेंट है उसको मैं let us suppose small R से डिनोट कर देता हूं, क्योंकि कैपिटल आर से डिनोट करेंगे तो कंफ्यूजन हो जाएगा, कैपिटल आर तो नॉर्मल रिएक्शन के लिए होता है। तो आप ऐसा भी कह सकते हो it is the angle between, यहां लिखता हूं angle between small R and capital R. Small R क्या है? स्मॉल are है ये resultant of F and capital R. Force of friction और नॉर्मल रिएक्शन का रिजल्टेंट का, फोर्स ऑफ फ्रिक्शन और नॉर्मल रिएक्शन का रिजल्टेंट, उस रिजल्टेंट ने कैपिटल आर यानी नॉर्मल रिएक्शन के साथ जो एंगल बनाया है वो एंगल अल्फा कहलाता है, एंगल ऑफ फ्रिक्शन। तो अगर बच्चों से पूछा जाए what is angle of friction, या डिफाइन करें एंगल ऑफ फ्रिक्शन को, एंगल ऑफ फ्रिक्शन क्या होता है, तो बच्चे बोलेंगे it is the angle, it is the angle and denoted by alpha, बाद में बताएंगे, it is the angle which the resultant of force of friction and normal reaction makes with the normal reaction. It is the angle which the resultant of force of friction and normal reaction makes with normal reaction. Force of friction और नॉर्मल रिएक्शन का जो रिजल्टेंट है वो रिजल्टेंट नॉर्मल रिएक्शन के साथ जितना एंगल बनाता है वो एंगल ऑफ फ्रिक्शन कहलाता है। ये एंगल ऑफ फ्रिक्शन की हो गई डेफिनेशन, और आगे लिखना होगा it is denoted by alpha. ठीक है जी। तो अब एंगल ऑफ फ्रिक्शन तो आपको पता चल गया है, डिनोट कहां से करते हैं वो भी पता चल गया। अब इसके आगे की जानकारी थोड़ी सी और जरूरी है। वो आगे की जानकारी लेने के लिए ये जो पॉइंट है ना, जहां से आर बनाया है आपने, एफ बनाया है और रिजल्टेंट बनाया है, इस पॉइंट को मैं ओ मान लेता हूं।
इस पॉइंट को ए मान लेता हूँ, इस पॉइंट को बी और इस पॉइंट को सी। ठीक है जी। तो ये आपका एक क्वाड्रिलेटरल जैसा हो गया, ओ बी सी ए, ये पूरा एक क्वाड्रिलेटरल। मैंने सिंपली जैसे ज्योमेट्री में कोई भी फिगर बनती है उसके वर्टिसेस पर ए बी सी डी नाम रख देते हैं, बस और कुछ नहीं किया। अब आप देखेंगे ट्राइंगल ओ बी सी में, ओ बी सी देख रहे हैं ट्राइंगल, ये वाला ट्राइंगल लेना है जिस पर मैंने टिक मार्क लगाया। राइट एंगल ट्राइंगल है क्योंकि ये 90 डिग्री है। लो जी ये भी ले लिया। इस ट्राइंगल में, ओबीसी ट्राइंगल में अगर मैं टेन अल्फा फाइंड आउट करता हूं तो वो कितना आना चाहिए? तो alpha, tan alpha find out कर रहे हैं, अल्फा के सामने वाला परपेंडिकुलर होगा यानी बीसी, और 90 के सामने वाला हाइपोटेन्यूज होता है, लेकिन टेन अल्फा का फॉर्मूला होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो ये तो परपेंडिकुलर बीसी ऑलरेडी हो गया, 90 के सामने वाला हाइपोटेन्यूज हो गया, तो बचा तो बेस ही यानी ओबी। और मैं ऐसा भी लिख सकता हूं कि बीसी का जो वैल्यू है वो OA के इक्वल है। ये हम जानते हैं क्योंकि हमने ये क्या चीज कंप्लीट किया था, पैरेललोग्राम, और पैरेललोग्राम की जो ऑपोजिट साइड्स होती हैं वो इक्वल भी होती हैं और पैरेलल भी होती हैं। तो यहाँ बीसी के जगह मैं ओ बी ओ ए लिख सकता हूं, बीसी के प्लेस पर ओ ए लिख सकता हूं मैं, ओ ए। सिंपल ज्योमेट्री और ट्रिग्नोमेट्री का यूज किया जा रहा है, इसमें कोई जबरदस्त वाला कोई फिजिक्स या मैथमेटिक्स बहुत हाई फाई नहीं है, सिंपल वाली ट्रिग्नोमेट्री है। टेन अल्फा का वैल्यू परपेंडिकुलर अपॉन बेस, और ज्योमेट्री क्या है कि अगर बीसी की वैल्यू को ओ ए लिखा जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, पैरेललोग्राम की ऑपोजिट साइड इक्वल होती है। तो देयरफॉर आप लिखोगे tan alpha is equal to O A जो है, ओ ए उसका जो वैल्यू है वो एफ है। जो ओ ए साइड है वो किस वेक्टर को डिनोट करती है? एफ को। मैं एफ के ऊपर एरो नहीं लगा रहा क्योंकि मैं सिर्फ उसका क्या लिख रहा हूं, मैग्नीट्यूड। वेक्टर्स चैप्टर में ये बताया गया था कि अगर आप को पहले से पता है कि एक अल्फाबेट किसी वेक्टर को रिप्रेजेंट करता है तो आपको उसके ऊपर एरो लगाना चाहिए जो मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों बताता है। लेकिन अगर आपने एरो नहीं लगाया तो वो मैग्नीट्यूड को ही रिप्रेजेंट करेगा। और ये जो ओ बी आप देख रहे हो, ये ओ बी साइड जिस वेक्टर को रिप्रेजेंट करती है वो है आर, यानी नॉर्मल रिएक्शन। तो आपने ओ ए की वैल्यू पुट कर दी जो कि एफ है, और ओ, ओ बी की वैल्यू भी पुट कर दी जो कि आर है। तो अब आपके पास फॉर्मूला बन गया tan alpha is equal to F by R. ये आपका फर्स्ट इक्वेशन आ गया। इस फॉर्मूले से अगर आपको फोर्स ऑफ फ्रिक्शन पता है और नॉर्मल रिएक्शन पता है जिसकी वैल्यू एम जी ही होती है, तो आप टेन अल्फा फाइंड आउट कर सकते हो। और टेन अल्फा में अगर ये वैल्यू आ गई आपकी तो अल्फा भी पहचान में आ जाएगा अगर आप ये वैल्यू पहचानते हो, वरना टेन इनवर्स लिख देते हैं, वो मैंने पहले बताया हुआ बच्चों को। तो this is the formula to find out the angle of friction. ठीक है, आपके पास टेन अल्फा का फॉर्मूला क्या आ गया, एफ बाय are. तो आप ऐसा लिख सकते हो और करके alpha is equal to tan inverse F by R. मैंने बताया एफ और आर की वैल्यू रखने के बाद अगर वो जैसे वन आ जाती है, मान लीजिए एफ बाय are करके वन आ जाता है, तो टेन अल्फा में अल्फा की वैल्यू 45 डिग्री हो जाएगी। रूट थ्री आ जाती है, वन बाई रूट थ्री आ जाती है, तो जो भी है थर्टी सिक्सटी वगैरह जो पहचानते हो वैल्यूज। अगर कोई इस तरह का फ्रैक्शन या डेसिमल कुछ आता है जो आप नहीं पहचानते तो ये लिख देंगे। तो this is the way you can find out alpha which is called angle of friction, जो कि है फोर्स ऑफ फ्रिक्शन और नॉर्मल रिएक्शन के रिजल्टेंट ने नॉर्मल रिएक्शन के साथ बनाया। नोट्स में इसका डेफिनेशन लिखा हुआ है। अब दूसरी और आखिरी इस टॉपिक की इंपॉर्टेंट बात क्या है, आपको पिछली क्लास में लॉज ऑफ लिमिटिंग फ्रिक्शन में एक फॉर्मूला पढ़ाया था। वो फॉर्मूला था F is directly proportional to R, यानी फोर्स ऑफ फ्रिक्शन जो होती है लिमिटिंग फ्रिक्शन, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है नॉर्मल रिएक्शन के, और प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटाकर म्यू लगाया जाता था जिसे कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन कहते थे, और म्यू की वैल्यू आप निकालते थे जो कि होती थी एफ बाय are. ये आपको पिछली क्लास में, पिछले लेक्चर में पढ़ाया गया था लॉज ऑफ लिमिटिंग फ्रिक्शन में।
तो आप लॉज ऑफ लिमिटिंग फ्रिक्शन के मुताबिक जानते हो कि एफ बाय are से आप म्यू की वैल्यू निकालते हो, जो कि कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन होता है, और आपने आज एफ बाय are से टेन अल्फा निकाल दिया, यानी F by R tan alpha के इक्वल आया है। अब आप फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड क्या समझते हो? आप समझते हो फर्स्ट एंड सेकंड के हिसाब से कि tan alpha is equal to mu हो जाएगा, क्योंकि आपके पास फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन को देखने पर, फर्स्ट इक्वेशन और सेकंड इक्वेशन को देखने पर ये पता चल रहा है कि दोनों इक्वेशन के राइट हैंड साइड सेम है, तो लेफ्ट हैंड साइड भी सेम होंगे। ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट रिलेशन बन जाता है किसी भी दो सरफेसेस के बीच के coefficient of friction. Coefficient of friction उस वो सरफेस कितना रफ है या स्मूथ है इस बारे में जानकारी देता है, ये मैंने पिछली क्लास में बताया था। और एंगल ऑफ फ्रिक्शन के बारे में, यानी कि कहीं आपको अगर एंगल ऑफ फ्रिक्शन गिवन हो कुछ थर्टी डिग्री वगैरह, सिक्सटी डिग्री वगैरह, तो आप उसका टेन, टेन थर्टी या टेन सिक्सटी जो भी सॉल्व करोगे वही उन दोनों सरफेसेस के बीच का कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन आएगा। ऐसा बुक्स में लिखा नहीं होता जनरली कि कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन क्या चीज डिसाइड करता है, बट इनडायरेक्टली उन्होंने लिखा होता है कि बच्चे मीनिंग खुद इंटरप्रेट कर दें। उनको ऐसा लिखना थोड़ा सा सब स्टैंडर्ड लगता होगा शायद कि कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन से सरफेस का स्मूथनेस या उसकी रफनेस या खुरदुरापन ऐसा कुछ पता चलेगा, बट असली में mu means how smooth, how much smooth, how much rough is the surface. तो आपको यहाँ म्यू यानी कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन जो आपने कल एक इंपॉर्टेंट टर्म पढ़ी थी यानी पिछली क्लास में, उसके और एंगल ऑफ फ्रिक्शन के बीच में रिलेशन पता चल गया। आप ऐसा ही बोल सकते हो तो टेंजेंट ऑफ, ये टेन का फुल फॉर्म टेंजेंट होता है, tangent of angle of friction is equal to the coefficient of friction between the surfaces. तो ये जो आपने रिलेशन और पूरा फॉर्मूला और एंगल ऑफ फ्रिक्शन समझा, ये आज का पहला टॉपिक है। ये आपको न्यूमेरिकल सॉल्व करने में बड़ा काम आएगा और जानकारी तो वैसे भी इसकी होनी ही चाहिए। अब क्योंकि म्यू का यूनिट भी नहीं होता तो टेन अल्फा का यूनिट ऑब्वियसली नहीं होता, किसी भी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो का कोई यूनिट या डायमेंशन नहीं होता, ये डायमेंशनल एनालिसिस वाले चैप्टर में हम पढ़ चुके हैं। खाली अगर एंगल दिया है एंगल अल्फा, उसको आप रेडियंस में मेजर करते हो, radian is the SI unit of angle of friction. तो ये टॉपिक हमारा यहीं फिनिश होता है, बस ये एक अपने आप में कंप्लीट इतना ही टॉपिक है। अब हम चलते हैं अपने आज के नेक्स्ट टॉपिक पर।
तो ये आपके सामने आ गया है हमारा आज का अगला टॉपिक, जिसका नाम है एंगल ऑफ रिपोज। अभी आपने पढ़ा एंगल ऑफ फ्रिक्शन, अगला टॉपिक है एंगल ऑफ रिपोज। अभी एंगल ऑफ रिपोज को पहले आप थ्योरेटिकली समझ लें, उसके बाद उसका मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट भी समझाया जाएगा। और ये जो मैथमेटिकल इसका कॉन्सेप्ट है वो one of the most important और वन ऑफ द मोस्ट, मतलब कहना चाहिए कि one of the most frequently use होने वाला कॉन्सेप्ट या टॉपिक है। ये वर्ड भले ही यूज ना किया जाए बार बार एंगल ऑफ रिपोज, लेकिन जो इस एंगल ऑफ रिपोज के कॉन्सेप्ट में आप मैथमेटिकल चीज सीखोगे वो आपकी मैकेनिक्स में कहना चाहिए सबसे ज्यादा यूज होगी। ट्वेल्थ क्लास में भी इलेक्ट्रोस्टैटिक्स वगैरह में भी मैकेनिक्स का काफी यूज है, बहुत ज्यादा यूज है, वहां पर भी बहुत यूज होगा। और कहाँ होगा मैं बताऊंगा अभी, पहले आप एंगल ऑफ रिपोज समझ लें। लेकिन इसको समझते हुए ध्यान रखें कि आप एक जैसे वेक्टर हमेशा फिजिक्स में, फिजिक्स की लाइफ टाइम तक चलता है जब तक फिजिक्स पढ़ता है बच्चा, ऐसी ये वाला कॉन्सेप्ट भी मैकेनिक्स में और बहुत सारी ब्रांचेस में बहुत ज़्यादा यूज होता है। ये आप जो फर्स्ट डायग्राम देख रहे हैं इसमें किसी हॉरिजॉन्टल सरफेस पर मैं नाम रख देता हूं यहां इस पॉइंट का ओ और इस पॉइंट का नाम रख देता हूं ए। ये ओ ए कोई सरफेस है जिस पर ये बॉक्स प्लेस्ड है रेस्ट में, और ये हॉरिजॉन्टल सरफेस है जैसा आप देख पा रहे हो सारे बच्चे, और इस हॉरिजॉन्टल सरफेस पर ये बॉक्स रखा हुआ है। अभी कोई इस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स आपने नहीं लगाई, किसी इंसान ने नहीं लगाई, तो आपको पता है कि एक ही काम हो रहा है जो मैं आपको दिखा देता हूं। सेंटर से बनाते हैं, अभी भी थोड़ा सेंटर मिस हो गया, कोई बात नहीं, फिर से ट्राई करेंगे। क्या बात, सेंटर मिस हुआ जा रहा है। तो ये सेंटर से हमने बना दिया एक नीचे फोर्स। ये फोर्स दिखाता है कि ये ऑब्जेक्ट इस सरफेस पर mg फोर्स लगा रहा है और इस सरफेस भी इसके ऊपर क्या लगाएगा, ये आपको बार बार बताया जा चुका है Newton third law of motion से। इस चैप्टर में ये यूज हो रहा है बार बार, इससे जस्ट पिछले चैप्टर में हमने समझा था। तो आपके पास एक फोर्स mg है जो इस बॉडी का वेट है, लेकिन एक्टिंग ऑन सरफेस OA, और ये एक फोर्स R है जो नॉर्मल रिएक्शन है जो OA surface इस पर लगाता है, और बाकी कुछ नहीं। तो ये तो कई बार हो गया। अब असलियत जो मेन टॉपिक है उस पर आते हैं कि आपने ये कंसीडर किया कि ये O point तो ऐसे का ऐसे ही है। मैं थोड़ा सा अलग से लिख देता हूं यहां पर जिससे कि बच्चों को कंफ्यूजन ना हो। ये O ये वाला पॉइंट है और A ये वाला पॉइंट है, ये एज it is है O point, लेकिन आपने इस A वाले पॉइंट को ऊपर उठाना शुरू किया, यानी आप जिस सरफेस पर ये ऑब्जेक्ट को रखे हो उस सरफेस के एक एंड को आप वैसे ही रख के दूसरे एंड को ऊपर की तरफ लिफ्ट करना शुरू करते हो। या आप खुद से करके देखो, आप एक कोई बड़ा सा रजिस्टर कॉपी या कोई बुक, थोड़ी हार्ड सी चीज ऐसे हॉरिजॉन्टली हाथ में पकड़ लो बिल्कुल सीधा, और उसके ऊपर कोई पेंसिल बॉक्स अपना ज्योमेट्री बॉक्स टाइप की चीज रख दो। मतलब ये जो OA है ये आपके हाथ में पकड़ा हुआ एक रजिस्टर या कोई मोटी सी बुक है जो थोड़ी हार्ड सरफेस की होनी चाहिए। आपका जो एग्जामिनेशन में पैड वगैरह ले जाते हो वैसा कुछ हो सकता है, कोई कार्डबोर्ड हो सकता है, हार्ड रेस्टिंग सरफेस, और उसके ऊपर आप एक कोई ऑब्जेक्ट जैसे कि पेंसिल बॉक्स वगैरह इस तरह की कोई चीज रख दो, ठीक है। मोबाइल वोबाइल टाइप कुछ, मोबाइल मत रखना, थोड़ा गिर गया तो नुकसान होगा, तो ऐसी कोई चीज जो गिर भी जाए इसके ऊपर से कोई नुकसान ना हो, ऐसा कुछ सरफेस सीधा रखो। और फिर वो जो रजिस्टर या वो जो नीचे बुक है उसको एक एंड वैसा ही रख के दूसरे एंड से ऐसे टिल्ट करना शुरू करो, तिरछा करना शुरू करो, उठाना शुरू करो, और धीरे धीरे करना है काम, एकदम से ऊपर करोगे तो दिक्कत हो जाएगी। शुरुआत में जब आप थोड़ा थोड़ा उठाओगे तो ये बॉक्स जैसा है वैसे ही रहेगा, हिलेगा नहीं। लेकिन जैसे जैसे आप इस पॉइंट को थोड़ा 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 ऊपर ले जाओगे, जैसे आप अभी यहाँ तक ले गए, अभी भी ये बॉक्स हिला नहीं है, लेकिन थोड़ा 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 ऊपर और ग्रेजुअली ले जाना, एकदम से नहीं, बिल्कुल हल्का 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 हल्का, और हल्का हल्का ले जाते ले जाते उस जगह ले जाके एकदम से रोक देना है। जैसे मैं यहाँ एग्जाम्पल लेता हूँ, यहाँ हमने ये किया है कि मैं यहाँ पर ए पॉइंट था, उसको ऊपर ले जाता ले जाता ले जाता, मैंने ऐसी जगह रोका है जहाँ this object just begins to slide. ये इंपॉर्टेंट चीज नोट कर लो, just begins to slide. Slide माने फिसलना, मतलब एकदम से ऐसे ऊँचा सा नहीं कर देना एक एंड को तिरछा, तो आपको पता ही नहीं चलेगा कब चलना शुरू किया उसने, वो तो जूम करके नीचे आएगा। आपको ये, ये वाला जो राइट साइड वाला एंड है, ये इसको फिक्स रखना है, रजिस्टर को एक ही तरफ से उठाना है धीरे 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 धीरे, और उस जगह एकदम से रोक देना है जहाँ इसने जस्ट चलना शुरू किया। और ऐसे शुरू करते ही जैसे अगर आप रोक दोगे तो फिर ये रुक भी जाएगा, बट आपको वो पॉइंट बहुत केयरफुली, ये एक्सपेरिमेंट ना कह के, एक्सपेरिमेंट तो खैर हाई फाई चीज को लेबोरेटरी में करना कहते हैं, ये एक्टिविटी है। ये सारे बच्चे पॉज करके आगे पढ़ने से पहले वीडियो को यहीं पर पॉज करके ये करके देखो। जो करके नहीं देखेगा ना उसको ये बात कभी समझ नहीं आएगी। क्या करके देखना है दोबारा से सुन लो। एक रजिस्टर टाइप की कोई चीज लो, जो नोटबुक होती है ना आपकी बड़ी सी, और थोड़ी ऐसी लहराती हुई सी होनी चाहिए, हार्ड सरफेस वाली होनी चाहिए, गत्ते की कॉपी, कोई गत्ता, टफ सरफेस, उसके ऊपर ऐसे कोई बॉक्स जैसी चीज, कोई मैच बॉक्स बड़ा सा है ना, और बहुत सारे एग्जाम्पल हो सकते हैं, कोई साबुन की टिक्की टाइप का कोई चीज है ना, ज्योमेट्री बॉक्स भी बेस्ट एग्जाम्पल है। ऐसा कुछ रखो और पहले उसे सीधा हॉरिजॉन्टल पकड़ो, तो अपने आप तो हिलने का मतलब ही नहीं है, फ्रिक्शन की वजह से हिल नहीं सकता ऑब्जेक्ट जब तक आप खींचोगे खींचोगे नहीं। लेकिन अब आपको इसको खींचना वीचना कुछ नहीं है, आपको इस हॉरिजॉन्टल सरफेस का एक एंड ऊपर की तरफ उठाते जाना है। देख रहे हैं कैसे उठ रहा है, और ऊपर की तरफ उठाते जाना है, धीरे धीरे करना है। गाना सुना होगा बच्चों ने, धीमे धीमे, बड़ा हिट हुआ था अभी कुछ दिन पहले। तो धीमे धीमे इसको उठाना है और धीमे धीमे उठाते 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 एकदम से रोक देना है उस पॉइंट पर जहाँ पहुँचते ही ये box just begins to slide हो जाए। बस वहीं रोकते ही अब समझाते हैं एंगल ऑफ रिपोज क्या होता है।
ये जो इस सरफेस ने अपनी ओरिजिनल हॉरिजॉन्टल पोजीशन के साथ एंगल बनाया, लेकिन ये एंगल कुछ भी नहीं, उतना एंगल जहाँ पहुँचने पर ये बॉडी ने जस्ट बिगिंस टू स्लाइड, यानी चलना जस्ट शुरू किया, उस एंगल को थीटा से रिप्रेजेंट करते हैं और ये एंगल ऑफ रिपोज कहलाता है। तो जब आप एंगल ऑफ रिपोज का डेफिनेशन बोलोगे, अपने आप जो अंडरस्टैंडिंग वाली बात है उसमें तो आप समझ ही गए हो, लेकिन डेफिनेशन कहा जाएगा, ध्यान से सुनो, नोट्स में लिखा भी है, पॉज करके लिख भी सकते हो। मैं इतना आराम से बोलूँगा कि बच्चा अगर देखते देखते भी लिख रहा है तो लिख ले। The angle of repose is defined as the angle of inclined plane. ये जो इस तरह की चीज होती है ना, ऐसे तिरछा, ये कहाँ देखा है बच्चों ने? घर के बाहर जो स्कूटर वगैरह चढ़ाने के लिए रैंप बना होता है, वो रैंप ऐसा ही होता है। यहाँ रोड होती है, यहाँ पर आपकी सीढ़ियाँ वीढ़ियाँ टाइप होती हैं, तो या ऊँचा सा प्लेटफॉर्म होता है, तो आप एक ऐसा सरफेस बना देते हो जिसको आप आम बोलचाल की भाषा में रैंप कहते हो, साइंटिफिक भाषा में इसे इंक्लाइंड प्लेन कहा जाता है। ये जैसे ऐसा तिरछा सरफेस है, इसे कहा जाता है इंक्लाइंड प्लेन। तो दोबारा सुनिए, the angle of repose is defined as the angle of inclined plane at which the object placed on it just begins to slide. यानी एंगल ऑफ रिपोज क्या कहलाता है? इंक्लाइंड प्लेन का वो एंगल, ये जो इंक्लाइंड प्लेन है इसका हॉरिजॉन्टल के साथ वो एंगल जिस पर ऑब्जेक्ट रखने पर जस्ट बिगिंस टू, ऐसे नहीं कि रखा हो फटाक से, जस्ट चलना शुरू करे, उसे कहा जाता है एंगल ऑफ रिपोज। तो फिर से सुनाता हूं, the angle of repose is defined as the angle of inclined plane at which the object placed on it just begins to slide. आप इससे और ऊपर करोगे तो ये और तेजी से नीचे आएगा, फिर तो बहुत फुल स्पीड से ऐसे करोगे और बिल्कुल ही सीधा इसको और ऊपर ले आके बिल्कुल ऐसा वर्टिकल कर दोगे ऐसा, तो ये ऑब्जेक्ट तो नीचे ऐसे फटाक से आई गई, लेकिन आप इसको इस पोजीशन पर ले गए, इस ऑब्जेक्ट ने चलना शुरू नहीं किया, इस पोजीशन पर ले गए, उस पोजीशन पर रोकना है जहाँ ये चलना जस्ट शुरू करे, जस्ट बिगिंस टू स्लाइड वाली बात याद रखना। तो आपने अब समझ लिया कि एंगल ऑफ रिपोज क्या होता है, थ्योरेटिकली समझ लिया। अब इसका थोड़ा मैथमेटिक्स वर्जन देखें। ये मैथमेटिक्स वर्जन बहुत इंपॉर्टेंट है, थ्योरी तो इंपॉर्टेंट है ही। आप किसी भी एंगल को एंगल ऑफ रिपोज नहीं कह सकते, आप सिर्फ उसी एंगल को एंगल ऑफ रिपोज कहोगे जिस एंगल पर इस सर रखे हुए ऑब्जेक्ट ने सरफेस पर चलना जस्ट स्टार्ट किया है। अब आपको दिखाते हैं एंगल ऑफ रिपोज का मैथमेटिकल फैक्टर। तो यहीं से शुरू करते हैं। ये आपका ऑब्जेक्ट, ये सरफेस था, जब तक हॉरिजॉन्टल था एक फोर्स था mg, एक फोर्स था आर। इसमें आपको ये भी पता चलेगा कि ये स्लाइड करना शुरू करता ही क्यों है या स्लाइड नीचे करके आता ही क्यों है। आप तो अब इस पे कोई फोर्स लगा नहीं रहे, सिर्फ आप इसको सरफेस को उठा रहे थे और इसे तिरछा कर रहे थे। बिना आप इस ऑब्जेक्ट को टच किए ये ऑब्जेक्ट नीचे कैसे आ जाता है, वो भी रीजन आपको इसी मैथमेटिकल चीज से पता चलेगा। अब आप गौर से देखो कि जैसे जैसे आप इस ऑब्जेक्ट, ये सरफेस को, नीचे वाले सरफेस को लिफ्ट करोगे तो क्या होगा, मैं यहां बना के दिखाता हूं। ध्यान रहे, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको नोटिस कर रहे हैं और हमेशा याद रखने हैं कि mg force हमेशा वर्टिकली डाउनवर्ड लगेगा। ऐसा नहीं कि ये सरफेस आपने यहाँ के बजाय यहाँ ऐसा तिरछा कर दिया तो mg force भी तिरछा हो जाए। अगर ये सरफेस देख रहे हैं ऐसा, ये, ये नीचे वाला सरफेस हॉरिजॉन्टल है, ये आप कितना भी तिरछा कर दो mg force हमेशा वर्टिकली डाउनवर्ड ही लगेगा। आप इसको बिल्कुल ऐसा कर दो, इसको उठाते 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 बिल्कुल पूरा ऐसे यहां ले आओ तो ये बक्सा यहां पहुंच जाएगा।
देखो यहाँ पर पहुँच जाएगा ऐसे, तभी भी वेट हमेशा वर्टिकली डाउनवर्ड लगेगा। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, वेट को इस सरफेस से कोई लेना देना नहीं होता। अभी तो मजबूरी है इस केस में, फर्स्ट केस में मजबूरी है। क्या मजबूरी है कि वेट तो अर्थ की ग्रेविटी की वजह से वर्टिकली डाउनवर्ड लगना ही है, और वो सारा वेट वर्टिकली डाउनवर्ड नीचे होने की वजह से ओए पर लग रहा है, सरफेस पर लग रहा है। लेकिन अगर ये सरफेस टेढ़ा होता रहे और कितना भी अपनी पोजीशन को चेंज कर ले, इस ऑब्जेक्ट को इस सरफेस से कोई दुश्मनी नहीं है कि वेट इसी पर लगेगा। उसे तो ग्रेविटी से मतलब है, उसे तो ग्रेविटी खींच रही है अपनी तरफ। तो जैसे जैसे आप इस सरफेस को ऊपर की तरफ ले जाते जाओगे, उससे वेट पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। Weight will keep on acting vertically downward. ये इसका पहला मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है इस पूरे चीज को मैथमेटिकली समझने का। यानी ये सरफेस की पोजीशन चेंज होने से ये जो वेट है हमारा वर्टिकली डाउनवर्ड एक्ट कर रहा है, इस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। प्रॉब्लम क्लियर हो गई? तो वेट एज it is रहेगा। ठीक है जी, बात देख लिया बच्चों ने। यहाँ पर भी ऐसे वर्टिकली, ऐसा बिल्कुल इस सरफेस को, ये अभी हॉरिजॉन्टल था, इस सरफेस को ऐसे करके वर्टिकल रख दो, तभी भी ऑब्जेक्ट इस सर, अब इस सरफेस पर वेट नहीं लगाएगा कुछ भी, ध्यान रहे। ये ऑब्जेक्ट इस सरफेस पर वेट नहीं लगाएगा क्योंकि ऑब्जेक्ट को तो ग्रेविटी खींच रही है, उसे अब इस सरफेस से कोई लेना देना नहीं है। लेकिन जिस चीज पर फर्क पड़ेगा वो चीज क्या है, मैं दिखाता हूं। अभी फिलहाल इसको रब नहीं करते, इसकी जरूरत पड़ सकती है। गौर से देखें कि ये जो आर नॉर्मल रिएक्शन है, पहले ये सरफेस, जब तक सरफेस बिल्कुल हॉरिजॉन्टल था तो नॉर्मल रिएक्शन सीधा ऊपर की तरफ था, क्योंकि नॉर्मल रिएक्शन की एक प्रॉपर्टी है कि वो हमेशा सरफेस के नॉर्मल एक्ट करता है, उसे सरफेस के नॉर्मल बने रहना है। ये इन दोनों में बेसिक फर्क है।
तो सरफेस जब तक हॉरिजॉन्टल रहता है रिएक्शन बिल्कुल सीधा रहता है क्योंकि उसे सरफेस के नॉर्मल रहना है, लेकिन सरफेस जैसे जैसे टिल्ट होता जाता है, तिरछा होता जाता है, ऊपर उठता जाता है, ये नॉर्मल रिएक्शन जो पहले यहाँ पर बनना चाहिए था बिल्कुल सीधा, जब तक सरफेस सीधा था नॉर्मल रिएक्शन यहाँ बनना चाहिए था, वो नॉर्मल रिएक्शन तिरछा हो जाता है क्योंकि उसे हमेशा सरफेस के नॉर्मल रहना है। ये दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है। अगर यहाँ पर देखें तो नॉर्मल रिएक्शन ये हो जाएगा। वेट को सरफेस से कोई मतलब नहीं होता है, नॉर्मल रिएक्शन को सिर्फ सरफेस से मतलब होता है। ये दो बातें जिसने याद रख ली अच्छी तरह, उसको मैकेनिक्स में इंक्लाइंड प्लेन पर रखे हुए ऑब्जेक्ट्स के बारे में कभी कोई दिक्कत नहीं होगी। और मैं रीजन भी बता रहा हूं कि वेट को सरफेस से क्यों मतलब नहीं होता, क्योंकि वेट इस सरफेस के ऊपर एक्ट नहीं करना चाहता, मजबूरी है। वेट होता है ग्रेविटी की वजह से, वेट वो फोर्स है जिस फोर्स से अर्थ उसे अपनी तरफ खींच रही है, जो कि ग्रेविटेशन फोर्स है। तो, तो मजबूरी है, सरफेस बीच में आ गया, इसलिए वेट को सरफेस से मतलब नहीं है। लेकिन नॉर्मल रिएक्शन को सरफेस से मतलब है, क्योंकि नॉर्मल रिएक्शन वो फोर्स है जो सरफेस ऑब्जेक्ट पर लगा रहा है और उसे सरफेस के नॉर्मल ही रहना है, तभी उसका नाम पड़ा नॉर्मल रिएक्शन, यानी नहीं तो खाली रिएक्शन बोल देते। खाली रिएक्शन हम बोलते जब हैं जब हमें अंडरस्टूड होता है कि वो तो नॉर्मल है ही, ये तो हम पहले ही पढ़ चुके हैं, नहीं तो खाली रिएक्शन बोलना भी, अ, टेक्निकली इनकरेक्ट माना जाता है, हमें बोलना चाहिए नॉर्मल रिएक्शन। तो आपका ये जो सरफेस है, सरफेस के लिए मैंने इस, इस तरह डिजाइन बना दिया, ये सरफेस पहले ऐसे था और नॉर्मल रिएक्शन पहले ऐसे था। सरफेस जितना जितना आपका घूमता जाएगा, ऊपर उठता जाएगा, नॉर्मल रिएक्शन भी अपनी पोजीशन से उतना ही नीचे की तरफ आता जाएगा। और देखें सरफेस पूरा 90 डिग्री घूम गया। देखें पहले हॉरिजॉन्टल सरफेस था, अब आपने उसको इधर से उठाते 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 पूरा, अगर इस पॉइंट को मैं ओ बोलूं और इस पॉइंट को ए बोलूं तो ये ए पॉइंट अब यहाँ आ चुका है, जैसे हम इस चीज को ऊपर उठा रहे हैं तो ए पॉइंट यहाँ आ चुका है। तो आपका जो नॉर्मल रिएक्शन है वो भी पहले ऐसे था वर्टिकली अपवर्ड, अब यहाँ हॉरिजॉन्टल हो गया, क्योंकि नॉर्मल रिएक्शन तो सरफेस की वजह से है, उसका ग्रेविटी से कोई लेना देना नहीं है। नॉर्मल रिएक्शन कौन सी फोर्स है जो सरफेस ऑब्जेक्ट पर लगाता है, तो नॉर्मल रिएक्शन के पोजीशन में चेंज होगा हमेशा। यहां बनाएंगे तो नॉर्मल रिएक्शन ऐसा बनेगा, तो पहली बात क्या समझी आपने कि वेट में कोई चेंज नहीं होगा डायरेक्शन में, वो mg ही रहेगा और वर्टिकली डाउनवर्ड रहेगा, क्योंकि वेट ग्रेविटी की वजह से होता है। लेकिन सरफेस अगर आपने एक तरफ से इंक्लाइंड करना शुरू कर दिया तो नॉर्मल रिएक्शन सीधा होने के बजाय जितना एंगल आप सरफेस को इंक्लाइंड करेंगे, नॉर्मल रिएक्शन अपनी ओरिजिनल पोजीशन से उतना नीचे की तरफ झुकता जाएगा। अब हम आपको तीसरा और सबसे मेन पॉइंट बता देते हैं। उसके लिए मैं ये सारी चीजें फिलहाल हटा देता हूं। जो मैथमेटिकल चीज आपको सिखाने के लिए ये सब कुछ किया जा रहा है वो दिखाते हैं सबसे पहले। तो जरा गौर से देखेंगे, ये आप उस पोजीशन पर पहुंच गए जहां angle theta angle of repose है, थीटा से डिनोट कर रहे हैं। और यहां आपने क्यों रोका? क्योंकि बॉडी ने जस्ट बिगिन कर दिया, यानी शुरू कर दिया स्लाइड होना। अब इस डायग्राम को मैं एक्सप्लेन करता हूं। सबसे पहले इस पॉइंट से एक मैंने बनाया, इसको थोड़ा सा अच्छा बनाएंगे। यहां से बनाया आपने ये एक mg, mg force बताया हमेशा वर्टिकली डाउनवर्ड रहता है, वर्टिकली डाउनवर्ड है, वर्टिकली डाउनवर्ड है। जब आप रिएक्शन बनाएंगे यहां से, तो ये रिएक्शन सरफेस से नॉर्मल बनाना है आपने, तो ये आपका रिएक्शन हो गया। असुविधा ना हो तो मैं ये वाली चीज भी फिलहाल हटाना चाहूंगा। जस्ट बिगिंस टू स्लाइड बहुत हो गया और मेरे हटाने से फर्क नहीं पड़ता, रिवाइंड करके देख सकते हैं। तो मैंने क्या बनाया, एक फोर्स बनाई mg और दूसरी फोर्स बनाई नॉर्मल रिएक्शन, जो यहां पर भी था, यहां पर भी था। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर मैं इसको ऐसे सीधा आगे बढ़ाऊं इस mg को, तो ये जो डॉटेड लाइन से जो आपको लाइन दिख रही है, ये नॉर्मल रिएक्शन की तब पोजीशन थी जब वो सरफेस हॉरिजॉन्टल था।
मानते हैं? क्योंकि तब mg नीचे था, नॉर्मल रिएक्शन उसके जस्ट ऑपोजिट लगता था। और जब ये सरफेस हॉरिजॉन्टल होने के बजाय ऐसे थोड़ा ऊपर हो गया है, तो जितना एंगल ये सरफेस ऊपर हुआ है उतना ही एग्जैक्ट एंगल ये नॉर्मल रिएक्शन अपनी पोजीशन से कहाँ पहुँच जाएगा, इधर, जो मैंने अभी बताया था कि अगर सरफेस हॉरिजॉन्टल था तो नॉर्मल रिएक्शन ऐसे था, ये सरफेस है। आप इस सरफेस को यहाँ से ऐसे कर दो तो ये सरफेस आपने कितना घुमा दिया है, 90 डिग्री। तो अब नॉर्मल रिएक्शन यहाँ पहुँच गया, यानी नॉर्मल रिएक्शन अपनी पोजीशन से पहले वर्टिकल था, अब कितना हो गया है, कितना घूम गया है, ये उसकी ओरिजिनल पोजीशन थी 90 डिग्री। यानी इस सरफेस को आप जितना यहाँ से यहाँ तक ले जाओगे, जितना एंगल आप उसे मूव कराओगे, नॉर्मल रिएक्शन भी अपनी पोजीशन से उतना ही एंगल नीचे की तरफ झुकता जाएगा, यानी ये एंगल भी थीटा होगा। बहुत सारे बच्चों को ये रीजन पता ही नहीं होता है कि ये एंगल थीटा क्यों है, क्योंकि बुक्स में इसको बहुत ज़्यादा डिस्क्राइब नहीं किया होता। कौन एक घंटा बोलेगा, बुक में तो जो 10-12 लाइन लिखनी है आप उसको पढ़ो, समझो अपने आप, ठीक है। तो तीसरी इंपॉर्टेंट बात, पहली इंपॉर्टेंट बात क्या थी कि वेट mg को सरफेस से लेना देना नहीं है, वो वर्टिकली डाउनवर्ड लगेगा। दूसरी इंपॉर्टेंट बात क्या थी कि सर नॉर्मल रिएक्शन सरफेस से लेना देना होता है उसका, वो हमेशा सरफेस को फॉलो करता है, वो सरफेस के 90 डिग्री पर लगेगा। और जितना आप सरफेस को तिरछा करते जाओगे नॉर्मल रिएक्शन भी उतना ही तिरछा होता जाएगा। और तीसरी बहुत इंपॉर्टेंट बात, जितना आप हॉरिजॉन्टल सरफेस को, हॉरिजॉन्टल सरफेस के एक एंड को अपनी ओरिजिनल पोजीशन से ऊपर उठाएँगे, जो आपका नॉर्मल रिएक्शन था पहले बिल्कुल सीधा, वो अपनी ओरिजिनल पोजीशन से उतना नीचे की तरफ यानी इधर लेफ्ट साइड में झुकता जाएगा। पहले नॉर्मल रिएक्शन बिल्कुल सीधा था, आपने इसको इधर थीटा एंगल उठाया, ये अपनी पोजीशन से थीटा हो गया। अगर आप इसको उठा के बिल्कुल सीधा यहाँ 90 कर दोगे तो नॉर्मल रिएक्शन भी सीधा के बजाय इस तरफ यानी ऐसे करके यहाँ 90 हो जाएगा। तो इसलिए जितना एंगल ऊपर उठता है उतना ही एंगल यहाँ रहता है। ये थीटा तो ये भी थीटा, ज्योमेट्रिकली कोई लेना देना नहीं है, वर्टिकली अपोजिट, ऑल्टरनेट, कॉरस्पॉन्डिंग ऐसा, लेकिन लॉजिकली ये है कि जितना एंगल आप इसको ऊपर ले गए उतना एंगल नॉर्मल रिएक्शन अपनी पोजीशन से यहाँ आ गया, because it has to remain normal to the surface. अब बारी आती है थोड़ी सी ज्योमेट्री की। अगर मैं इस लाइन को पीछे की तरफ एक्सटेंड कर दूँ ऐसे, तो ये एंगल अगर थीटा है तो ये एंगल भी थीटा होगा। अब ये दोनों आपस में कहलाएँगे वर्टिकली ऑपोजिट।
बच्चों को ये वाली बात समझाई नहीं जाती ज़्यादातर, और उनको सीधा ये बोल दिया जाता है कि अगर इस किसी इंक्लाइंड प्लेन पर क्या बोल दिया जाता है वो मैं दिखाता हूँ। इसको हटा देते हैं और उन्हें कहा जाता है ये कि ये आपके पास कोई इंक्लाइंड प्लेन है, ये ऐसे, ठीक है जी, और उस इंक्लाइंड प्लेन पर आपका बॉक्स रखा है, बॉक्स ग्रीन कलर से बता देते हैं, और ये एंगल थीटा है। तो सीधा सीधा ये बताया जाता है ये तो फोर्स हो गई एमजी और ये हो गया आपका नॉर्मल रिएक्शन, और इसको जब आप पीछे ऐसे एक्सटेंड करते हो तो ये एंगल थीटा हो गया। अब ये थीटा होने पर ये एंगल डायरेक्टली थीटा कैसे हुआ, ये कहीं पर ज्यादातर किताबों में और ज्यादातर क्लासेस में एक्सप्लेन नहीं होता, और ना इनके बीच में कोई सीधा-सीधा ज्योमेट्रिकल रिलेशन हो जाता। अगर आपको ये जानना है कि ये एंगल थीटा यानी जितना भी होगा थर्टी सिक्सटी उतना ही ये एंगल भी होगा, तो आपको ये कहानी नॉर्मल रिएक्शन वाली जाननी जरूरी है। क्या कि सरफेस जितना तिरछा होगा नॉर्मल रिएक्शन जो कि पहले यहां था, था ना एमजी के जस्ट ऑपोजिट जब तक सरफेस हॉरिजॉन्टल था, तो नॉर्मल रिएक्शन भी अपनी पोजीशन से उतना थीटा एंगल झुक गया जितना थीटा आपने इसे उठाया, ये उठेगा और ये नॉर्मल रिएक्शन झुकेगा, और उसके थीटा एंगल झुकने की वजह से उसके पीछे जो वर्टिकली ऑपोजिट दोनों को सीधा सीधा पीछे की तरफ बढ़ाने पर ये एंगल थीटा होता है। अब आपको यूज करना है सिर्फ ये चीज, आखिरी स्टेप पर पहुंचते हैं, इन सब चीजों को यूज करना ही नहीं। ये तो एमजी था ही, आपको सीधा बोल दिया ये जो है ये एंगल थीटा है, तो अब यहां आपने एक एरो बनाया और ये एमजी है और ये एंगल थीटा है, इसे आप एमजी कॉस थीटा लिख दोगे सीधा।
क्या किया है मालूम हमने? इस mg को, जो कि एक वेक्टर है, जो कि ये फोर्स है, जिसे, जिस फोर्स से इस ऑब्जेक्ट को अर्थ अपनी तरफ खींच रही है, उसके mg के साथ ये थीटा एंगल बना है। किसी भी वेक्टर ने जिस डायरेक्शन के साथ थीटा एंगल बना होता है, सीधा वो वाला कंपोनेंट कॉस कंपोनेंट होता है। बच्चों को एक चीज सिखाई थी, क्या? रिजोल्यूशन ऑफ वेक्टर्स, कि किसी भी वेक्टर को आप दो कंपोनेंट में रिजॉल्व कर सकते हो, कॉस थीटा और साइन थीटा। तो mg को आप जैसी थीटा एंगल देखते हो उसके डायरेक्शन में mg cos theta लिख सकते हो। ये mg का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट कहलाएगा। और यहां आपका आ जाएगा mg sin theta. बस जो हम हर क्वेश्चन में करेंगे, मैंने कहानी इसलिए सुना दी कि एक बार कहानी ढंग से क्लियर हो तो हर क्वेश्चन में आपको ये सब काम करना ही है। जैसे ही आपको दिखे एक ये सरफेस, एक ये सरफेस, ये एंगल थीटा, उसके ऊपर बक्सा, बक्सा देखते ही आपने ये बनाना है mg, ये बनाना है नॉर्मल रिएक्शन, क्योंकि वो अपनी सरफेस, अपनी सरफेस के ओरिजिनल पोजीशन से उतना ही नीचे झुक गया जितना थीटा एंगल आपने यहां से यहां ऊपर उठाया। ये रीजन डिटेल में हो गया। अब आपने कुछ नहीं, सिर्फ सीधा यहां एक लाइन बनानी है नॉर्मल रिएक्शन के जस्ट ऑपोजिट, और इसको थीटा लिख देना है। वो थीटा क्यों आया वो मैंने यहाँ पर रीजन से बताया कि पहले रिएक्शन are था, आपने इसको यहाँ से यहाँ ले गए, ये इतना नीचे चला गया, जितना एंगल ये, जितना एंगल ये यहाँ से यहाँ गया उतना एंगल ये यहाँ से यहाँ पहुंच गया। ये थीटा है, इसके वर्टिकली ऑपोजिट थीटा है। लेकिन आपको ये सारी कहानी सुनाए बिना सीधा एम जी बनाना है, यहाँ लिखना है एम जी कॉस थीटा और यहाँ बनाना है एम जी साइन थीटा। और अब आपको पता चलेगा कि ये ऑब्जेक्ट नीचे स्लाइड करता ही क्यों है। स्लाइड ये इसलिए करता है क्योंकि mg को रिजॉल्व करके आपको जो दो फोर्सेस मिली हैं उसमें से mg cos theta और नॉर्मल रिएक्शन एक दूसरे के इक्वल एंड ऑपोजिट दिख रहे हैं। पहले आर पूरे mg के इक्वल एंड ऑपोजिट होता था, जब तक सरफेस हॉरिजॉन्टल रहेगा mg पूरा पूरा आर को कैंसिल करेगा, लेकिन सरफेस के इंक्लाइंड होते ही mg पूरा पूरा नहीं, mg के दो टुकड़ों में से उसका कॉस वाला टुकड़ा यानी कॉस वाला कंपोनेंट are को कैंसिल करेगा।
और ये जो एम जी साइन थीटा है ये ऐसे नीचे की तरफ लग रहा है, इसीलिए मैंने बोला था आपने इसको टच भी नहीं किया है फिर भी इसने स्लाइड करना शुरू कर दिया है, और स्लाइड करना शुरू कर दिया है इसका मतलब किस फोर्स की वजह से स्लाइड करना शुरू करा है, एम जी के साइन कंपोनेंट की वजह से। तो ये एक इंपॉर्टेंट आपको बात जान लेनी चाहिए कि एम जी यानी वेट का साइन कंपोनेंट इसे नीचे लाने के लिए रेस्पॉन्सिबल है। जब आप इसको हॉरिजॉन्टल सरफेस पर रखते हो तो अब आपको कोई ना कोई फोर्स लगानी पड़ती है इसे चलाने के लिए, लेकिन अगर आप उसको इंक्लाइंड प्लेन पर रखते हो और वो ऑब्जेक्ट स्लाइड करके नीचे आ जाता है आपके फोर्स लगाए बिना, तो अपने आप कैसे आ रहा है? अपने आप तो दुनिया में कोई काम नहीं होता, कोई ना कोई तो फोर्स लगा रहा होता है। तो यहाँ ये फोर्स ग्रेविटी एम जी का साइन कंपोनेंट लगा रहा है जो इसे स्लाइड करके नीचे लाना चाहता है और ले भी आता है। जितना आप इसको ऊपर ले जाओगे उतना ये एम जी साइन थीटा के वैल्यू ज्यादा होगी और नीचे आ जाएगा। हाँ, फ्रिक्शन उसे रोकने की कोशिश भी कर रहा है। अब ये सिचुएशन डिसाइड करेगी, रफनेस स्मूथनेस डिसाइड करेगी, एंगल डिसाइड करेगा कि जब तक फ्रिक्शन ज्यादा रहेगा एम जी साइन थीटा से तब तक ये स्लाइड नहीं करेगी। जस्ट बिगिंस टू स्लाइड का मतलब फ्रिक्शन और एम जी साइन थीटा एकदम एग्जैक्टली ऑपोजिट है, इक्वल है, इसलिए उसने जस्ट बिगिन किया है स्लाइड, वही लिमिटिंग फ्रिक्शन वाली बात आ गई। और अगर एम जी साइन थीटा की वैल्यू एफ से ज्यादा है तो नेट फोर्स निकाली जाएगी M G sine theta minus F, उस वो फोर्स रेस्पॉन्सिबल होगी इसको नीचे स्लाइड करने में। खैर वो कहानी अभी आगे और डिटेल में पढ़ाई जाएगी कि स्लाइड कर रहा है, यूनिफॉर्म वेलोसिटी से कर रहा है, एक्सेलरेशन से कर रहा है, वगैरह वगैरह। आज की कहानी की सबसे मेन बात यह है जो आपको समझ लेनी चाहिए, वो मेन बात ये कि जब भी कोई ऑब्जेक्ट किसी इंक्लाइंड प्लेन पर, ऐसे किसी तिरछे सरफेस पर रखा होता है, तो उस इंक्लाइंड प्लेन पर रखे जाने पर उस पर फोर्सेस किधर किधर लगती हैं और कौन सी फोर्स को रिजॉल्व करके कौन सी फोर्स किसको बैलेंस करती है और कौन सी फोर्स बॉडी को मूव कराने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। फिलहाल अभी ये टॉपिक कंप्लीट नहीं हुआ है, लेकिन हाँ एंगल ऑफ रिपोज क्या होता है वो आपको पता चल गया है। अभी कंप्लीट करने के लिए इसमें कुछ और आगे की बातें भी सीखनी बाकी हैं।
बट आज का मेन एम हमारा आपको सिर्फ एंगल ऑफ फ्रिक्शन और, और एंगल ऑफ रिपोज सिखाना था, जो कि हमने आपको बता दिया। तो एंगल ऑफ रिपोज क्या है वो मैं फिर से बता दूँ कि आप किसी सरफेस को, हॉरिजॉन्टल सरफेस को उसके ऊपर एक ऑब्जेक्ट रखने के बाद उसके एक एंड को ऊपर उठाते जाएँ और तब तक उठाते जाएँ, उस एंगल तक उठाते जाएँ जिस एंगल तक, जिस एंगल तक उठाने पर body just begins to slide हो जाए, यानी स्लाइड करना जस्ट शुरू करे। ऐसे कोई भी एंगल, एंगल ऑफ रिपोज नहीं होगा। तो आगे अभी इसे डिटेल में अगली क्लास में पढ़ने से पहले ये याद रखें कि एंगल ऑफ रिपोज क्या है मेनली, और जब आप एंगल ऑफ रिपोज तक ले जाने के बाद इस बॉक्स के ऊपर लगने वाली फोर्सेस को देखते हैं तो mg हमेशा वर्टिकली डाउनवर्ड होता है, नॉर्मल रिएक्शन सरफेस के नॉर्मल होता है, और जितना नॉर्मल रिएक्शन पहले डायरेक्शन में था उससे उतना ही एंगल नीचे की तरफ आ गया था, जिसके वर्टिकली अपोजिट ये एंगल थीटा होता है। ये आपको बार-बार ये रीजन बताने की यहाँ वाला जरूरत नहीं है, ये वाला पता होना चाहिए, आगे काम आएगा, लेकिन आपको सिर्फ बताना है mg ऐसे लगा, नॉर्मल रिएक्शन सरफेस के नॉर्मल लगा, उस रिएक्शन को पीछे की तरफ बढ़ाया तो ये एंगल थीटा हो गया, उसका component mg cos theta, theta वाली तरफ होता है, जिसको कंपोनेंट क्या होता है ये नहीं पता उसे वेक्टर वाला चैप्टर देखना पड़ेगा, जहाँ रिजोल्यूशन ऑफ वेक्टर सिखाया गया था काफी डिटेल में। और याद करने का, याद रखने का तरीका यह है कि जिस तरफ थीटा है वेक्टर का वो वाला कंपोनेंट कॉस है और उसके परपेंडिकुलर यानी उससे 90 डिग्री पर हमेशा साइन होगा। अब कॉस कंपोनेंट नॉर्मल रिएक्शन को बैलेंस करता है और mg sin theta चाहता है कि वो स्लाइड करके नीचे आ जाए, और जिस तरफ वो स्लाइड करके नीचे आता है फ्रिक्शनल फोर्स उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में लगता है। और angle of repose is the angle of inclined plane at which the object placed on it just begins to slide. कोई भी एंगल एंगल ऑफ रिपोज नहीं कहा जाता, ये वो एंगल होता है जिस पर बॉडी स्टार्ट करती है स्लाइड करना, बिगिंस टू स्लाइड। तो आगे का ये जो एंगल ऑफ रिपोज से बनने वाला फॉर्मूला और टॉपिक है वो आपको नेक्स्ट लेक्चर में कराया जाएगा। आज का काम हम यहीं पर ख़त्म करते हैं। इस चीज़ को अच्छी तरह प्रैक्टिस कर लें, विद रीज़न समझ लें। अगर ये लेक्चर की अच्छी बात यह है कि आप इसको एक से ज़्यादा बार देख सकते हो रिवाइज करने के लिए। जितनी ज़्यादा बार देखोगे उतनी ज़्यादा और बारीकियां पता चलती हैं। कभी एक्सपीरियंस किया होगा, एक मूवी आपने पहली बार देखी ना, उसके बाद उसी मूवी को दोबारा देखते हैं तो उसमें बहुत सारी नई बातें नोटिस करते हैं।
और जितनी ज़्यादा बार देखते हैं उतनी कुछ नए नए पॉइंट्स निकल कर आते हैं। सेम मूवी होती है, एक ही बार शूटिंग हो गई, खत्म हो चुकी होती है, दोबारा कोई नई एक्टिंग नहीं करने आ रहा उसमें, नई कहानी नहीं है। लेकिन उसी में अगर आप गौर फरमाओगे तो आपको बहुत सारी गौर फरमाने वाली बात है बस। तो चलो, हम बच्चे कहेंगे मूवी तो हमें इंटरेस्टिंग लगती है इसलिए हम बार बार देख लेते हैं, अच्छी लगती है जो। बोरिंग मूवी तो बार बार नहीं देखते, पढ़ाई तो हमें उतनी इंटरेस्टिंग लगती नहीं है तो हम बार बार क्यों देखें। लेकिन जिसको इंटरेस्टिंग लगेगी उसका बहुत फ़ायदा होगा। चॉइस इज़ योर्स। तो चलो ज़्यादा प्रवचन नहीं करते हैं, ये क्लास यहीं ख़त्म करते हैं। मिलेंगे अब अगली क्लास में, तब तक के लिए good bye and take care.